हेलो टेंथ क्लास, तो आज हम करेंगे types of chemical reaction. ठीक है, प्रीवियस वीडियो में मैंने क्या कराया था, how to balance a chemical equation. ठीक है, तो चैप्टर नंबर कौन सा है हमारा, वन है, class 10th chemistry का chapter number 1 chemical reaction and equation. आज इसका टॉपिक है हमारे पास टाइप ऑफ chemical reaction. तो हमारे पास चार टाइप की chemical reaction होती है, combination reaction, decomposition reaction, displacement reaction and double displacement reaction. तो हम इनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, we have learned in class 9 that during a chemical reaction atom of one element do not change into those of another element. Class 9 में हमने क्या पढ़ा है कि जब chemical reaction होती है तो एक एटम दूसरे एलिमेंट में चेंज नहीं होता। ठीक है, nor do atom disappear from the mixture और अपीयर फ्रॉम एल्सवेयर। ना कोई ऐसा एटम है कि वो रिएक्शन से ही क्या हो जाए, डिसअपेयर हो जाए, गायब हो जाए, या फिर कोई नया एटम आ जाए। ठीक है, ऐसा भी नहीं होता। ठीक है, actually chemical reaction involve the breaking and making of bond between two atom produce new substances. ठीक है, ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है, सिर्फ क्या होगा, जो एटम्स है उनके बीच के जो बॉन्ड है वो टूटेंगे और कुछ नहीं बनेंगे। लेकिन एटम ऐसा नहीं है, जो एटम है रिएक्शन के अंदर वही रहेंगे, लेकिन क्या होगा इसमें टूट के वो क्या हो जाएगा, अलग हो जाएंगे, और ना कोई एटम हमारा नया आएगा। जो एटम हमने लिया है रिएक्टेंट में वही हमें किस में दिखाई देंगे, प्रोडक्ट में दिखाई देंगे। ठीक है, you will produce new substances. You will study about types of bond formed between atoms in chapter 3 and 4. तो आप ये किस में पढ़ोगे, types of bonds किस में पढ़ोगे, आप चैप्टर 3 और 4 में पढ़ोगे। इसमें पढ़ेंगे सिर्फ types of reaction. ठीक है, combination reaction. ठीक है, सबसे पहले क्या है हमारी combination reaction. ठीक है, तो combination reaction क्या होगी, इसी नाम से ही पता चल रहा है, combination मतलब कंबाइन होना, जुड़ना। ठीक है, the reaction in which two और more reactant combine to form one product. ठीक है, जिसमें दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट क्या होंगे, एक साथ जुड़ेंगे और क्या बनाएंगे, एक प्रोडक्ट बनाएंगे, उसे हम क्या बोल देंगे, combination reaction. ठीक है, एक दो तीन कितने भी हो सारे मिलके क्या बनाएंगे, एक प्रोडक्ट बनाएंगे। ठीक है, उसे हम क्या बोल देंगे, combination reaction. ठीक है, पढ़ेंगे इसका एक्टिविटी हमारे पास 1.4। Take a small amount of calcium oxide और क्विकलाइम इन अ बीकर। ठीक है, तो क्या लेना है हमें, एक बीकर लेना है, बीकर में क्या लेनी, क्या लेना है, कैल्शियम ऑक्साइड, और कैल्शियम ऑक्साइड को हम क्या बोलते हैं, क्विकलाइम। ठीक है, slowly add water to this, इसमें क्या करना है, फिर ऐड करना है water. Touch the beaker as shown in figure 1.3। तो जब आप ये रिएक्शन करोगे, ठीक है, आपने क्या लिया है इसमें, कैल्शियम ऑक्साइड या क्विकलाइम, और फिर इसमें क्या डाल दिया है, वाटर। ठीक है, फिर आपको बीकर को टच करके देखना है कि कैसा है। ठीक है, तो आप क्या फील करोगे, beaker feel hot after adding water. तो आपको क्या फील होगा कि जो बीकर है क्या हो गया, हॉट हो गया है। ठीक है, तो क्या, तो क्या क्या कारण है इसका? Quicklime react with water form slaked lime. जब क्विकलाइम हमारा वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बना लेगा? स्लेक्ड लाइम, ठीक है। ये क्या हमारा क्विकलाइम कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और प्लस हीट भी देगा, हीट भी निकाल लेगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस क्या हो जाएगी? एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। तो जिसमें से हीट हमारी इवॉल्व होती है, बाहर निकलती है, उस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? एक्सोथर्मिक, ठीक है। तो calcium oxide react vigorously with water to produce slaked lime. तो जो कैल्शियम ऑक्साइड है हमारा रिएक्ट करेगा एकदम से किसके साथ? वाटर के साथ, और क्या बना लेगा? स्लेक्ड लाइम या फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं इसको। Releasing a large amount of heat, और क्या रिलीज करेगा? लार्ज अमाउंट ऑफ हीट। तो उसकी वजह से क्या होगा? बीकर हमारा क्या हो जाएगा? गर्म हो जाएगा, ठीक है। In this reaction calcium oxide and water combine to form a single product. इसमें क्या हो रहा है? कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर, ये कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर दो रिएक्टेंट है, मिलके क्या बना दिया इन्होंने? एक प्रोडक्ट बना दिया, ठीक है। तो such a reaction in which a single product is form, तो वो reaction, a reaction in which a single product is form, जिसमें सिंगल प्रोडक्ट बनेगा from two or more reactant is known as combination reaction. तो आप इसको हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है, ये आप लिख सकते हो Combination reaction की डेफिनेशन, ठीक है। फिर इसके बाद आ जाओ आप, ठीक है, डू यू नो, ठीक है। A solution of slaked lime produce by the reaction is use for white washing walls, ठीक है। तो जैसे आपके घरों में दीवारें होती हैं, उनको सफ़ेद करने के लिए, वाइट वॉशिंग करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? स्लेक्ड लाइम, ठीक है। Calcium hydroxide react slowly with the carbon dioxide in air to form a thin layer of calcium carbonate on the wall, ठीक है। जब आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या कर दोगे, दीवार पे क्या कर दोगे, पेंट कर दोगे दीवार पे, ठीक है, तो क्या होगा, ये क्या करेगी, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है। जो हमारे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है किसके साथ रिएक्ट करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ। कार्बन डाइऑक्साइड हमारी एयर में, एटमॉस्फेयर के अंदर, तो जो हवा के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है किसके साथ रिएक्ट करेगी, ये रिएक्ट करेगी हमारी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट, और क्या बना लेगी, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। Calcium carbonate is formed after two और थ्री डेज ऑफ white washing. तो जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है धीरे धीरे बनता है, ठीक है, दो से तीन दिन के अंदर बनेगा ये। जब वाइट वॉशिंग कर दोगे आप वॉल्स पे तो क्या होगा, उसके बाद जो कार्बन डाइऑक्साइड हमारे एटमॉस्फेयर में रिएक्ट करेगी इसके साथ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ, और क्या बना लेगी, calcium carbonate, and give a shiny finish to the wall. और क्या देगा, आपने देखा होगा कि दो चार दिन के बाद आपकी जो वॉल्स होती है उन पर शाइनिंग सी अपीयरेंस आ जाती है, शाइनिंग सी मारने लगती है, किसकी वजह से होती है, कैल्शियम कार्बोनेट की, ठीक है। It is interesting to note that the chemical formula of marble is also calcium carbonate. जो हमारे मार्बल्स होता है उसका भी क्या है, केमिकल फार्मूला कैल्शियम कार्बोनेट, और ये भी क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट है, ठीक है। Let us discuss some more Examples of combination reaction, burning of coal, ठीक है, सी प्लस ओ टू, दो रिएक्टेंट मिले और एक प्रोडक्ट बना, तो एक ये भी कौन सी है, combination reaction. Formation of water from H two and O two, तो यहाँ पे देखो दो एच टू मिले, H two plus O two, दो रिएक्टेंट है और एक प्रोडक्ट बना एच टू ओ, तो ये भी क्या है, एक Combination reaction. ये क्या है, एग्जाम्पल है Combination reaction के। In simple language we can say that the when two और more substances combine to form a single product the reaction are called combination reaction. चाहे आप पिछले वाली डेफिनेशन लिख लो जो भी बताई थी, या फिर ये वाली डेफिनेशन याद कर लो, ठीक है। When two और more substances combine to form a single product the reaction is called combination reaction. तो इसे हम क्या बोलते हैं, combination reaction. In activity 1.4 we also observe that a large amount of heat is evolve. जो हमने एक्टिविटी 1.4 करी थी उसमें से आपको जब ने, जब आपने बीकर को टच किया था तो आपको क्या फील हुआ था, हॉट। तो वहाँ पे क्या हो रही थी, हीट इज इवॉल्व। तो क्या हो रही थी वहाँ पे, लार्ज अमाउंट ऑफ हीट भी क्या हो रही थी, इवॉल्व होती, जिस make the reaction mixture warm. तो जिसकी वजह से क्या होता है, जो हमारा मिक्सचर था वो क्या हो रहा था, वार्म हो रहा था। Reaction in which heat is release along with the formation of product are called exothermic chemical reaction. तो वो रिएक्शन जिसमें क्या होगी, हीट रिलीज होगी या फिर इवॉल्व होगी, ठीक है, उसे क्या बोल लेंगे हम, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और जिसमें हीट हमारी क्या होगी, एब्जॉर्ब होगी, उसे बोल लेंगे एंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। On other example of exothermic reactions are burning of natural gas, C H four plus two O two, ठीक है, C O two plus two H two, ठीक है, ये भी क्या है, उसका एग्जाम्पल है Combination reaction का ही, ठीक है। दो एलिमेंट मिले हैं और क्या बन गया, सॉरी Combination एक्सोथर्मिक रिएक्शन का क्या है, ये एग्जाम्पल है, ठीक है। Do you know that respiration is an exothermic reaction? क्या आप जानते हो जो रेस्पिरेशन है हमारा, ये भी क्या है, एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। We all know that we need energy to stay alive. हम सब जानते हैं कि हमें क्या चाहिए, अगर हमें अलाइव रहना है तो हमें क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। We get this energy from food we eat. तो ये वाली एनर्जी हम कहाँ से लेते हैं रहने के लिए अलाइव, ये हम लेते हैं खाने से। जो हम खाना खाते हैं, जो फूड हम खाएँगे उससे हमें क्या मिलती है, एनर्जी। और जब हमारे पास एनर्जी होती है तो हम एक्टिविटी करते हैं, ठीक है। During digestion food is broken down into simpler substances. तो जब डाइजेशन होगा हमारे बॉडी के अंदर तो क्या होगा, जो फूड है किसमें टूट जाएगा, सिंपल सब्सटेंसेस में। For example rice, potatoes and bread contain carbohydrate. जो राइस है हमारे, पोटैटोज है, जो ब्रेड है, इनके अंदर क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। This carbohydrate are broken down to form a glucose. जब भी कार्बोहाइड्रेट क्या होगा, टूटेगा तो क्या बना लेगा, ग्लूकोज। कार्बोहाइड्रेट क्या हमारा कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है और जो ग्लूकोज है हमारा क्या है, सिंपल सब्सटेंस। तो क्या होगा, जो हमारे कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है सिंपल में टूट जाएँगे और फिर हम उनको ईजिली से क्या कर पाएँगे, डाइजेस्ट कर पाएँगे। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है यहाँ पे, this glucose combine with oxygen in the cell of our body. और जब ये ग्लूकोज किसके साथ कंबाइन करेगा, ऑक्सीजन के, जो हमारी सेल्स में है बॉडी की, एंड प्रोवाइड एनर्जी। और क्या प्रोवाइड करेगा, energy. The special name of this reaction is respiration.
और इसका जो स्पेशल नेम है इस वाली रिएक्शन का क्या है, respiration. The process of which you will study in chapter 6, और ये वाली प्रोसेस आप किसमें पढ़ोगे, चैप्टर नंबर 6 में, ठीक है। लाइफ प्रोसेस ये चैप्टर में करा चुका हूँ, जिसको पढ़नी हो वो देख सकता है, ठीक है। अब आप देख सकते हो ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी, ठीक है। ये रिएक्शन आपको याद कर लीजिए। Decomposition of vegetable matter into compost is also known as example of exothermic reaction. तो ये भी किसका रिएक्शन है, किसका एग्जाम्पल है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन का, decomposition of vegetables. Identify the type of reaction taking place in activity 1.1 where heat is given out along with the formation of single product, ठीक है। तो एक्टिविटी 1.1 में क्या हो रहा था, एक्टिविटी 1.1 में भी हम क्या एब्जॉर्ब कर रहे थे, उसमें से भी क्या हो रहा था, उसमें से भी हीट इवॉल्व हो रही थी, ठीक है, हीट एब्जॉर्ब हो रही थी, तो वो भी क्या थी, एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन थी। अब हम दूसरी रिएक्शन पे आ गए, हमारी Decomposition reaction, ठीक है। तो Decomposition reaction क्या होगी, Combination की उल्टी। Decomposition का मीनिंग ही क्या है, टूटना, ठीक है। तो क्या होगा इसमें, इसमें एक सब्सटेंस है, ठीक है, ये ब्रेक हो जाएगा और किसमें टूट जाएगा, एक या दो, ठीक है, दो या दो उससे ज़्यादा में, ठीक है। तो क्या है, एक सब्सटेंस है और उसको हमने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, Decomposition. और जब एक या दो एक साथ मिलके एक बनाएँगे उसे बोलते हैं हम Combination reaction, ठीक है। तो Decomposition reaction की आप डेफिनेशन क्या लिखोगे, the reaction in which one compound decomposes into two और मोर कंपाउंड और element is known as Decomposition reaction, ठीक है। अब देखते हैं एक्टिविटी 1.5 में क्या हो रहा है, ठीक है। तो देखेंगे क्या हो रहा है इसमें। Activity 1.5, taking ab-, take about 2 gram ferrous sulphate crystal in dry boiling tube. तो क्या लेना है हमें, 2 ग्राम फेरस सल्फेट लेना है। Note the colour of the ferrous sulphate crystal. क्या करना है, जो फेरस सल्फेट है हमारा किस कलर का होगा, ग्रीन कलर का होगा। Heating the boil tube over the flame of burner और स्पीड लैम्प एज शोन इन फिगर। फिर क्या करना है इसको, हम क्या करेंगे, हीट करेंगे। Observe the colour of the crystal after heating. फिर इसके बाद भी आपको क्या करना है, इसका कलर ऑब्जर्व करना है फेरस सल्फेट का। तो क्या होगा इसमें, जब आप इस एक्टिविटी को करोगे तो जो ग्रीन कलर है फेरस सल्फेट का किसमें चेंज हो जाएगा, ब्राउन कलर में, ठीक है। और इसमें से कुछ स्मेल भी आएगी, ठीक है। तो बस यही ऑब्जर्वेशन है इस एक्टिविटी का। Have you notice that the green colour of the ferrous sulphate crystal has, has change? क्या आपने नोटिस किया है जो ग्रीन कलर है फेरस सल्फेट का वो चेंज हो चुका है? Yes. You can also smell the characteristics odour of burning sulphur. आपको यहाँ पे कुछ क्या कैसी आ रही होगी, कुछ ओडोर भी आ रही होगी। ओडोर का मतलब स्मेल भी आ रही होगी किसकी, बर्निंग सल्फर जैसी, ठीक है। तो इसमें देखो फेरस सल्फेट है हमारा, जब हमने इसको हीट किया तो ये किसमें ब्रेक हो गया, फेरिक ऑक्साइड में, सल्फर डाइऑक्साइड में और सल्फर ट्राइऑक्साइड में, ठीक है। तो स्मेल इनकी वजह से ही आ रही है, इन गैसेस की वजह से, ठीक है। क्या हुआ, एक सब्सटेंस लिया था हमने, ठीक है, क्या लिया था, एक कंपाउंड लिया था और उसको तोड़ के देखो तीन एलिमेंट, तीन कंपाउंड बना दिए हमने। तो ये क्या है हमारी Decomposition reaction. डीकम्पोज करना, डीकम्पोज मतलब तोड़ना, ठीक है, तो Decomposition. In this reaction you can observe that a single reactant break down to give a simpler product. तो इसमें, इसमें आपने क्या ऑब्जर्व किया कि हमने एक सिंगल रिएक्टेंट लिया था और उसको हमने ब्रेक डाउन कर दिया सिंपलर प्रोडक्ट्स के अंदर। This is a Decomposition reaction. यही क्या है, एक हमारी Decomposition reaction है। Ferrous sulphate crystal F E S O four seven H two O lose water when heated and the colour of the crystal change. जब हम ferrous sulphate seven H two O को क्या करेंगे, हीट करेंगे, तो क्या करेगा, लॉस करेगा वाटर मॉलिक्यूल को। इसके पास सात वाटर मॉलिक्यूल है, ठीक है, और उसका कलर भी क्या सा हो जाए, चेंज हो जाएगा। It then decompose to ferric oxide, और ये टूट के क्या बन जाएगा, ferric oxide F E two O three और sulphur dioxide S O two, sulphur trioxide S O three. Ferric oxide is a solid. जो फेरिक ऑक्साइड है हमारा क्या है, सॉलिड है, ठीक है। ये क्या लिखा है, एस मतलब सॉलिड, जी मतलब गैस और जी मतलब गैस, ठीक है। While S O two and S O three are gas है। तो फेरिक ऑक्साइड तो हमारा सॉलिड है, लेकिन जो एस ओ टू और एस ओ थ्री है क्या है, गैस है। Decomposition of calcium carbonate to calcium oxide and carbon dioxide on heating in an important decomposition reaction used in various industries. तो Decomposition किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का। C S C S O three को जब हम हीट करेंगे क्या बना देगा, quicklime calcium oxide plus carbon dioxide gas, ठीक है। तो जब हम कर, ये क्या है, एक प्रोडक्ट है, एक रिएक्टेंट है, इसको तोड़ के हमने दो में बना दिया, ठीक है, दो कंपाउंड बना दिए, तो इसलिए हम क्या बोल लेंगे इसको, Decomposition reaction, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट को तोड़ के क्या बना दिया, कैल्शियम कार्बोनेट का दूसरा नाम क्या है, लाइमस्टोन, और लाइमस्टोन को तोड़ के क्या बन गया है, क्विकलाइम, ठीक है, calcium oxide. Calcium oxide इसको लाइम और क्विकलाइम, तो कैल्शियम ऑक्साइड को हम लाइम भी बोल सकते हैं और क्विकलाइम भी बोल सकते हैं। It has many uses, one in the manufacture of cement. इसके बहुत सारी यूजेज है क्विकलाइम के, लेकिन जो सबसे मेन यूज है वो किसमें है, सीमेंट में, मैन्युफैक्चर ऑफ सीमेंट में। When a decomposition reaction is carried out by heating, it is called thermal decomposition. जब हम Decomposition किससे करेंगे, हीट से। जब इस वाले कंपाउंड को हम हीट की हेल्प से तोड़ेंगे तो हम क्या बोलेंगे, थर्मल Decomposition, ठीक है। जब हम किसी कंपाउंड को तोड़ने के लिए हीट यूज करेंगे, ठीक है, तो उसे क्या, वो कौन सी होगी, थर्मल Decomposition, ठीक है। Another example of thermal decomposition reaction given in activity 1.6, ठीक है। तो ये क्या है, 1.6 है। Take about 2 gram lead nitrate powder in a boiling tube, ठीक है। 2 ग्राम हमने क्या लिया है, लेड नाइट्रेट लिया है, ठीक है। Hold the boiling tube with a pair of tong and heat it over a flame, ठीक है। तो इसको क्या करना है, ट्यूब के अंदर लिया, इसको टोंग से पकड़ोगे और फिर इसको बर्न करोगे, ठीक है। What do you observe, note down the changes if any. तो आपने क्या चेंजेस इसमें ऑब्जर्व करे वो बताने। You will observe that the emission of brown fume, this fumes are of nitrogen dioxide, the reaction that take place is, ठीक है। तो आप क्या ऑब्जर्व करोगे, इसमें से ब्राउन फ्यूम्स निकलेगी, ब्राउन से देखो ये निकल रही है ना ब्राउन फ्यूम्स, ठीक है। तो क्या देख क्या ऑब्जर्व करोगे आप, इसमें से ब्राउन से क्या निकलेगी, गैस निकलेगी, ठीक है, वेपर निकलेगी brown fume.
ये क्या है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो इसकी जो Chemical reaction है ये क्या, लेड नाइट्रेट है, इसको हमने हीट किया और क्या बन गया, लेड ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। देखो एक क्या था, एक कंपाउंड था, इसको तोड़ के हमने तीन कंपाउंड बना दिए, ठीक है, तीन चीजें बना दी। तो क्या है, Decomposition reaction, ये एग्जाम्पल है Decomposition reaction की, ठीक है। Let us perform some more decomposition reaction in activity 1.7 in 1.8। ये भी क्या है, Decomposition reaction की क्या है, एक्टिविटी है, ठीक है। और इसमें क्या हो रहा था, ब्राउन फ्यूम दिखाई दे रहे थे किसकी वजह से, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की ब्राउन फ्यूम दिखाई दे रहे थे। Take a plastic mug, drill two hole at its base and fit rubber stopper in this hole, insert carbon electrode in this zone. इसमें क्या करना है, आपको एक मग लेना है, ठीक है, मग के नीचे दो होल करने हैं, ठीक है, होल करके इसमें तो हमें इलेक्ट्रोड डालनी है, ठीक है। इलेक्ट्रोड डालने के बाद फिर इसके ऊपर रख देनी है ये क्या, दो टेस्ट ट्यूब, ठीक है, दो टेस्ट ट्यूब है। फिर इससे कर देनी है बैटरी कनेक्ट, ठीक है। ये है एनोड, ये वाली क्या है हमारी एनोड है, ग्रेफाइट रोड क्या है एनोड है, और कैथोड क्या है हमारी ये वाली रोड है, ठीक है, हाइड्रोजन रोड। ये कौन सी है, ग्रेफाइट, और ये क्या है हाइड्रोजन, ठीक है, सॉरी, ठीक है, ये हमारी ग्रेफाइट रोड है, दोनों ही ग्रेफाइट रोड है, ठीक है। तो इसमें क्या कर दिया हमने, स्विच लगा दिया। फिर इसमें जब आप इसको क्या लगाओगे, बैटरी लगाओगे, तो इसमें से क्या निकलेगी, गैस निकलेगी, ठीक है। तो अब आप इसमें क्या ऑब्जर्व करोगे, देखो इसका जो लेवल है आपके, देखो इस टेस्ट ट्यूब में क्या थोड़ा सा ज़्यादा है और इसमें थोड़ा सा कम है, ठीक है। तो ये क्या है, इसमें क्या है ऑक्सीजन है और इसमें क्या है हाइड्रोजन है। तो ये क्या लिया हमने, वाटर लिया है, ठीक है, ये क्या है वाटर है। वाटर क्या कर रहे हैं, वाटर का इलेक्ट्रोलाइसिस कर रहे हैं। तो इस एक्टिविटी का नाम भी यही है, वाटर इलेक्ट्रोलाइसिस भी इस एक्टिविटी का नाम है, ठीक है। Gas collected at the cathode negative is twice that of gas collected at the anode. तो जो गैस हमारी कलेक्ट हो रही है किस पे, कैथोड पे, ठीक है, वो क्या है, मतलब जो गैस हमारी इलेक्ट्रोड पे किस पे, एनोड पे कलेक्ट हो रही है, क्या है ट्वाइस है इसकी, ठीक है ना, पॉजिटिव वाले से, ठीक है। When we bring the flame to the gas collected at cathode it burn immediately while gas obtain at anode does not burn. तो जो कैथोड पे गैस है वो इमीडिएटली क्या हो जाएगी, बर्न हो जाएगी जब हम इसको गैस के पास लेके जाएँगे, ठीक है, फ्लेम के पास लेके जाएँगे। और जो एनोड वाली है वो नहीं बर्न होने की, ठीक है। एनोड पे कौन सी गैस है हमारी, ऑक्सीजन गैस है, और कैथोड पे कौन सी है, हाइड्रोजन गैस है, ठीक है। और हाइड्रोजन गैस का लेवल थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब ये ज़्यादा अमाउंट में बनेगी, और हाइड्रोजन गैस हमारी कम अमाउंट में बनेगी। वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ। तो यहाँ पे देखो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ठीक है।
अब देखते हैं इसमें यही लिखा है कि fill the mug with water such that electrode immerse, add a few drop of dilute sulphuric acid to the water test tube, take two test tube fill with water and invert them over the two carbon electrode, switch on the current and leave the apparatus undisturbed for some time. You will observe the formation of bubble at both electrode. तो आप क्या ऑब्जर्व करोगे, यहाँ पे बबल्स ऑब्जर्व करोगे। This bubble displace water in the test tube. इससे क्या करेगा, वाटर क्या करेगा, डिस्प्लेस करेगा इसमें। In this volume of gas collected the same in both the test tube. कह रही है कि क्या जो वॉल्यूम है गैस की, हाँ, दोनों टेस्ट ट्यूब में सेम है, जो वॉल्यूम कलेक्ट हुई है गैस की वो क्या सेम है दोनों में, तो क्या है no. Once the test tube are filled with respective gas, remove them carefully. जब आप इसमें से रिमूव करोगे तो उसको थोड़ा केयरफुली करना है। Test this gas one by one by bringing a burning candle close to the mouth of test tube. जब आप इसका टेस्ट करोगे तो आप किसके पास ले जाओगे, बर्निंग कैंडल के पास। This step must be perform careful by the teacher. तो क्या है, सावधानी क्या रखनी है यहाँ पे कि केयरफुली करना है। What happen in each case, which gas is present in each test tube. ठीक है, तो इसमें क्या होगा, जो टू मॉलिक्यूल है हमारे, टू मॉलिक्यूल बनेंगे किसके, हाइड्रोजन के, और gas liberate with one molecule of oxygen. ठीक है, और एक molecule, two molecule of hydrogen gas liberate with one molecule of oxygen. ठीक है, दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के लिबरेट हो गए हमारे, एक मॉलिक्यूल किसके, ऑक्सीजन के साथ। So volume of hydrogen obtain is double the amount of oxygen. तो जो वॉल्यूम है हमारी हाइड्रोजन की वो डबल होगी किसके अमाउंट से, ऑक्सीजन के अमाउंट से। Water is not highly conductive. Water हमारा हाईली कंडक्टिव नहीं है, इसकी वजह से हमने क्या यूज़ किया है इसमें, सल्फ्यूरिक एसिड यूज़ किया है। इसकी जगह हम दूसरा एसिड भी यूज़ करते हैं। तो सिर्फ इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए हमने क्या ऐड कराया था इसमें, सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, तो ये बताना है कौन से टेस्ट ट्यूब में क्या है। ठीक है, तो इसमें तो ऑक्सीजन और इसमें हाइड्रोजन है। तो बस एक्टिविटी 1.8 में क्या लिया हमने, सिल्वर क्लोराइड लिया है। ये सिल्वर क्लोराइड है in a china dish. What is it colour, तो इसका कलर क्या है, वाइट है। जब हमने इसको रख दिया, यहाँ से सनलाइट आ रही है खिड़की से। Observe the colour of the silver chloride after some time. जब आप इसको थोड़े टाइम के बाद देखोगे तो इसका कलर था, आपने क्या रखा था, वाइट रखा था, ठीक है, लेकिन इस पर क्या पड़ी, सनलाइट आके पड़ी, और सनलाइट आके पड़ी तो इसका जो कलर है वो चेंज हो गया किसमें, ग्रे कलर में। ठीक है, you will see that the white silver chloride turn grey in sunlight. तो क्या ऑब्जर्व करोगे आप, जो सिल्वर क्लोराइड था, वाइट था जो, वो किसमें टर्न हो जाएगा, ग्रे कलर में। This is due to the decomposition of silver chloride into silver and chlorine by light. ये किसकी वजह से हो रहा है, क्योंकि जो सिल्वर क्लोराइड है इसको क्या कर दिया, तोड़ के क्या बना दिया, सिल्वर और क्लोरीन, और सिल्वर का कलर क्या होता है हमारा, ग्रे। ठीक है, तो ए जी सी एल को क्या कर दिया, सनलाइट की हेल्प से क्या हो गई, जब इस पर सनलाइट पड़ेगी सिल्वर क्लोराइड पे क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। एक कंपाउंड है, दो में टूट गया, तो कौन सी रिएक्शन होगी, Decomposition reaction. ठीक है, तो ये क्या हो गया, Decomposition reaction है। ठीक है, तो सिल्वर के टूटने के बाद क्या हो गया, जो व्हाइट कलर था वो किसमें चेंज हो गया हमारा, ग्रे कलर में।
Silver bromide also behave in the same way. जो सिल्वर ब्रोमाइड है ये भी हमारा सिल्वर क्लोराइड के जैसे ही बिहेव करेगा, ठीक है। टू ए जी बी आर जब सनलाइट पड़ेगी इस पर तो टू ए जी बी आर किसमें टूट जाएगा, सिल्वर और ब्रोमीन में। The above reaction are use in black and white photography. तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। ये आ जाता है क्वेश्चन, कौन सी रिएक्शन है जो हम ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी के लिए यूज़ करते हैं, तो कौन सी रिएक्शन, सिल्वर ब्रोमाइड की। ये भी सनलाइट के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा, सिल्वर और bromine. What form of energy is causing this decomposition reaction, और कौन सी फॉर्म ऑफ एनर्जी यूज कर रहे हैं हम इसको डिकम्पोजिशन करने के लिए, सनलाइट की एनर्जी, ठीक है। We have the seen that the decomposition reaction require energy, ठीक है, either in the form of heat, light और electricity for breaking down the reaction, ठीक है। तो जब हम डिकम्पोजिशन की रिएक्शन करते हैं तो हमें क्या चाहिए, रिएक्शन क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। अगर हमें डिकम्पोजिशन रिएक्शन करानी है तो उसके लिए हमें क्या चाहिए होती है, एनर्जी। तो एनर्जी वो हीट की भी हो सकती है, लाइट की भी, इलेक्ट्रिसिटी की भी। Breaking down the reactants reaction in which energy is absorb और is known as endothermic reaction. Reaction in which energy is absorb, ठीक है। तो जी वो वाली रिएक्शन जिसमें क्या होगी, एनर्जी हमारी एब्जॉर्ब होगी, उसे हम क्या बोलेंगे, एंडोथर्मिक रिएक्शंस, ठीक है। तो जो हमारी कॉम्बिनेशन रिएक्शन थी वो टूट रही थी, हीट निकाल रही थी। इसमें क्या कर रहा हमें, हमें, हमें क्या करना पड़ रहा है, हमें हीट देनी पड़ रही है तोड़ने के लिए। तो ये क्या, क्या होगा, हीट देनी पड़ रही है, मतलब रिएक्शन में क्या हो रही है, हीट हमारी क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, हो रही है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन हमारी क्या होगी, एंडोथर्मिक रिएक्शन, और कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होगी हमारी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और जो एक्टिविटी 1.1 भी है उसमें भी हमने क्या किया था, जो मैग्नीशियम रिबन है उसको बर्न किया था, मतलब उसमें हमने क्या किया था, हीट देनी पड़ी थी, तो वो भी क्या है, एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। सो आई होप आप सबको ये समझ में आया होगा जो मैंने समझाया है। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे displacement reaction and double displacement reaction. So thank you for watching this video. Hello everyone.